Welcome to our channel exam in the BDS मैं हूँ Dr. Dinesh आज थोड़ा इंट्रेस्टिंग टॉपिक देखने हिवाले हैं एनफालाक्सिस इसका डेफिनेशन पहले मैं बता देता हूँ इसका मीनिंग यह है कि हमारा बॉड़ी ऐसा भी अलर्जिक रियक्शन प्रोड्यूस करता है जिससे हमारा जान भी जा सकता है इसका एटियॉलॉजी देखते हैं फूट्स, लैटेक्स, इंसेक्ट वैनम और ड्रक्स ऐसे सीज़े हमारे बॉड़ी में एक्स्ट्रीम इम्यून रियक्शन प्रोड्यूस कर सकते हैं अभी मैं आपको सिंपल से समझाता हूँ आपने 5-star होटल्स देखे होंगे जिसकर 10 रूम हैं तो 10 रूमों में भी fire detectors होते हैं और fire alarms भी होते हैं अगर हम उसमें से किसी एक detector के पास mastic जलाते हैं या थोड़ा सा धुवा पास लेके जाते हैं तो सारे के सारे 10 रूमों में बारिश जैसे पानी गिरता है एनफाल आक्सिस कुछ ऐसे ही टाइप का reaction है जब हमारे बॉड़ी में कुछ allergens डिटेक्ट होते हैं हमारा बॉड़ी उसे बहुत बड़ा खत्रा समझ लेता है उसे fight करने के लिए बहुत सारे histamines और mast cell mediators release हो जाते हैं जिसके वज़े से सारे symptoms आते हैं चलो अब हम clinical manifestations को देखते हैं बस ये एक picture याद रख लो तो पूरा answer लिख सकते हो तो इसको एक-एक करके दिखते हैं patient को loss of consciousness हो सकता है मूँ और होटो में swelling आ सकता है जिसे हम angio edema कहते हैं हाथ, पाउँ और genital parts में खुजली होती है face sweat होके लाल हो जाता है blood pressure drop होता है और diarrhea type की symptom भी आ सकते हैं कुछ लोगों को bronchi constrict होने से asthmatic attack भी आ सकता है अब हम इसके investigations देखते हैं diagnosis के लिए serum में mass cell tryptase की concentration देखी जाती है IgE antibodies भी elevate हुए होते हैं अब हम इसकी management section देखते हैं सबसे पहले reaction cost करने वाली allergen को निकाल देना चाहिए हमें चेक करना चाहिए कि patient की airway patent है की नहीं वो अच्छी तरह breathe कर पा रहा है या नहीं अगर patient unconscious है और उनका जीब उनके throat को block करके रखा है तो patient को थोड़ा back side में extend कीजिए ताके larynx open हो जाए और immediately adrenaline injection देना चाहिए 0.3 to 0.5 ml 1 is to 1000 रेशियो में अगर 5 से 10 मिनिट में उनका symptoms subside नहीं हुआ और उनका condition वैसा ही है तो एक और dose दे सकते हैं साथ में हम उनको anti-histamines administer करते हैं chlorphenamine और corticosteroids भी दिया जाता है hydrocortison 200 mg anti-histamines already release हुए histamine के reactions और symptoms को control करते हैं ताकि वह histamine further symptoms ना create कर पाएं और corticosteroids immunosuppression जैसे काम करता है ताकि unwanted immune reactions further ना आए और patient को oxygen और IV fluid से support किया जाता है patient को bronchoconstriction हो गया या patient asthmatic है तो उसे beta-2 agonist जो की salbutamal है inhalation route में दिया जाता है और जब patient इसमें से recover हो जाता है तो patient को हमें educate करना चाहिए कि जो जो allergens हमें ऐसे reactions produce करते हैं उन allergens को avoid करना जरूरी है और कुछ कुछ लोगों को allergens पता नहीं होता है जो फूड में होता है जैसे कि अटो पीनट तो वह patient कभी होटल में जाके खाते हैं तो उन्हें पता नहीं होता है कि ऐसे चीज़े फूड में add किया है कि नहीं और हम और और अनफाल आक्सिस reaction कभी भी स्टार्ट हो सकता है तो उसे कंट्रोल करने के लिए self injectable adrenaline kit prescribe करना चाहिए उस kit में जरूर दो injections होने चाहिए और patient और patient के family वालों को उस injection को use करने के लिए सिखाना चाहिए उस kit में एक injector होता है जिसका cap जब हम open करते हैं तो वो activate हो जाता है तो उस injection को हमारे body में कसके दबा लेना चाहिए तो adrenaline inject हो जाता है तो आज का topic यहीं खतम हो रहा है आज का bonus fact देखते हैं अगर एक आत्मी 8 दिन से ज्यादा बिना सोई रहेगा तो वो मर जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Thanks for watching